हुआ है तो आज मैं एक वीडियो बनाना चाहता हूं अपने करन्ट पांच फेवरेट यूट्यूबर्स के बारे में यह यूट्यूबर्स वो है जो इन वे मुझे इंस्पायर भी करते हैं यूट्यूबिंग को लेकर और मुझे काफी एंटर्टेंग भी करते हैं मैं काफी लोगों को पिछले कि पीन-चार सालों से फॉलो कर रहा हूं और मैंने इनको ग्रोग करते हुए देखा है और काफी लोगों ने मुझे एंटर्टेंग किया है तो मैं मैं डेफिनेटली जब भी इनका कोई नया वीडियो आता है मेक्शूर आइबाच इट तो शुरू करता हूं और नंबर पांच पे जो मेरा करन्ट फेवरेट यूटूबर है वो है मुंबई का निखिल तो मुंबई का निखिल एक्शली मुझे काफी स्टाइलिश यूटूबर लगता है जैकेट बैंके बाइकिंग करता है उसके पास BMW बाइक भी है और और एक और बाइक हैं श तो डेली व्लॉगिंग जो है वो असान काम नहीं है और एक तरह से आपको मतलब पर्मनेंटली यूटूबिंग में आना पड़ेगा तभी आप डेली व्लॉगिंग कर सकते हो अधर्वाइस इस नॉट पॉसिबल तो डेली व्लॉग अलांग विज यूर अधर वरक तो मु तो अब बात करते हैं नंबर चार की जो मेरा करन्ट फेवरेट यूटूबर है जिसको मैं काफी रेगुलर्ली फॉलॉग भी करता हूं और वो है फ्लाइंग बीस्ट तो जो लोग भी यूटूब देखते हैं वो जानते हो में फ्लाइंग बीस्ट कौन है और फ्लाइंग रॉंग वो जनकपुरी से बिलॉंग करते हैं मुझे उनका exact address नहीं मालूं बट जो उनकी वीडियो मैंने देखे हैं तो मुझे लगता है जनकपुरी डेली से बिलॉंग करते हैं बट आई उल्सो स्टेड इन जनकपुरी फॉर 20 येर्ज तो अब इनकी अब इनके जो जो मैं वह गिनाना शुरूर करूं तो एक पूरा यूट्यूब वीडियो सी में बन जाएगा कफी कॉंप्लेक्स भी हो जाएगा सुन-सुनके ये बंदा पाइलेट है और बॉडी बिल्डिंग भी करता है बॉडी बिल्डिंग से मेरा मतलब यह नहीं कि सिर्फ जिन जाता है अलकी फलकी बॉडी एक प्रोफेशनल लेवल का बॉडी बिल्डर जिसे कंपीट किया हुआ है वह है और पाइलेट तो में पता चुका हूँ बॉडी बिल्डर है और यूट्यूब में तो आफकोर्स काफी बड़ा नाम है इंडिया में और भाई को अभी भी चैन नहीं है कि यह बाई सब अब इन्हों अपने कुछ पिछले वीडियो में बताया कि वह अब लॉकी भी तेहरी कर रहे हैं और क्योंकि कुछ उनका प्रॉब्लम होगे थी किसी एलाइन से उससे उनको इंस्पिरिशन मिली कि वह लॉकी लिए प्रिपेर कर रहे हैं और अग्रे साल तक उसका एक्जाम एंटर्स एक्जाम देंगे और तो भाई बस यह है कि अगर टैलेंट सी आदमी 10% में मिल जाए तो बहुत बड़ी बात होगे हमारे लिए बाकि लाइक मुंबे करने के लिए अपने डेली व्लॉक्स डालते हैं काफी विन को बहुत चबदस व्यूज मिलते इनके मैं तो वैसे फ्लाइंग बीस चैनल करता हूं इनका बाड़ी बिल्लीग से रेलिटेड चैनल भी है और गेमिंग चैनल भी है गेमिंग पे मैं इतना इंटरस्टेट नहीं हो तो मैं नहीं देखता लेकिन आप एक उनका जो प्यारा असट है उनकी जो डॉटर है रश दालते है कि वो पिछले साल तक क्या बोलती थी अब क्या वर्ड्स वो यूज कर लेती है कितना ग्रो कर चुकी है तो काफी वो कनेक्टेड है अपनी ओडियन्स से और मैं बेस्ट विश्ट इस तो मुमेका निकल और फ्लाइंग बीस एक चीज मैं इनसे एक्सपेट करता हूं कि यह काफी बड़े यूटुबर्स है इंडिया के और अप्यूंकि काफी बड़ा नाम है इनके पास काफी ज्यादा सुप्स्राइबर्स है तो आइक्सपेट जैंक प्लैन होगा भी कि वो थोड़ा सा इंडिया को ज्यादा प्रमोट करें अपने अपने व्लॉग में इंडियन टूरिस्स प्लेस को ज्यादा एक्स्प्लोर करें और दिखाए बजाए से कि फॉरन कांट्रीज का अगर वह दिखाते हैं उसमें कुछ गलत नहीं है बड़ तो इंडिया को ज्यादा प्रमोट करें एपने वीडियो में ठीक है तो तो नमबर तीन नबर तीन पर जो है वह काफी बड़ा नाम तो नहीं है लेकिन आम इन शीज़ गोड़ यूट्यूबर अब चैनल का नाम थोड़ा सा इतना फैमिलियर नहीं लगेगा या आप आसान नह की कपू तो हर नेम इस पूजा और मैंने सीरियूसी बताओ मैंने उनका बस एक बार मुझे पॉप आया था यूट्यूब में उनका किसी वीडियो का तो मैंने देखा कि वो जो लड़की है वो इंडिया से अभी हाली में कैनेडा सेटल होई है और वाटेवर रिजन और शी वांट तो स्टे इन कैनेडा और तो मैंने वह पहला वीडियो देखा और मुझे लगा कि यह काफी प्रिविलेज फैमिली से बिलॉं करती है ऐसा लग रहा है मुझे और मैंने कुछ वीडियो देखे और मुझे एक वह और उसका हजबन जो है एक प्रिविलेज फैमिली से चंडीगर से बिलॉं करते हैं तो मुझे ऐसा लगता था कि पर्सनली सीरियसली मुझे लगता था कि शायद यह कैनेडा में सर्वाइब नहीं कर पाएगी और सैटल नहीं हो पाएगी इस किरियोसिटी से मैंने उनके वीडियो देखने शुरू तो मुझे यह थॉट्स आते थे और मैंने इस वीडियो देखना शुरू किये कि लेट सी हाव शी सर्वाइब इन कैनड़ बट तो मैं आपके वीडियो देखना शुरू में कर दिया थे तो मुझे उनका कॉंटेंट अच्छा लगने लगा कि जिस तरह के वह वीडियो बना है उनसे और मेरी यह जो गलत सहम ही थी कि वो यह नो सर्वाइब नहीं कर पाएगी वो भी दूर होगी क्योंकि काफी मेहनत वो करती है अपना घर भी देखती है अपनी जॉब भी देखती है और काफी अच्छा content भी बनाती है and she's doing well her channel is also doing well काफी subscribers उनके बढ़ रहे हैं तो daily vlogs वो नहीं करती but I think week में दो vlogs वो डालती है यह एक डालती है लेकिन मैं regularly देखता हूँ उनके वीडियो जो भी आते है I really like her and एक reason तो यह था और दूसरा reason उनको follow करने का यह है कि I find her very cute and good looking and okay so that is also one reason I look at her because you know aap youtube लेखते हो you like to see a pretty face on your mobile phone or on your screen right so that is also one reason I follow her I find her very good looking so that is the reason or मैं अब देखना चाहता हूँ क्योंकि next year में भी Canada में चीजे जब नॉर्मल होगी तो definitely वह और भी शायद जाद़ वीडियो डैले की और क्या क्या वह एक्स्वोर करती है Canada में और उसके आसपास I think जो उसका नेचर है मुझे समझ में आ गया है she likes to enjoy her weekends work hard on on the weekdays and enjoy her weekends that kind of nature she has तो definitely जब चीजे नॉर्मल होगी तो वह काफी जागा एक्स्वोर करेगी अपना Canada को और शायद अमेरिका करका तो मैं I'm looking forward to her videos तो उनका एक अभी जो लास्ट वीडियो था जो नाइगरा का उन्होंने टूर किया था वो मेरा बहुत पसंद आया मैंने वो दो तिंग बार देखा वो वीडियो जो था काफी अच्छे से उन्होंने उसको दिखाया और capture किया जो नाइगरा में उनका टूर था weekend उन्होंन तो आते नंबर दो पे नंबर दो पर जो मेरा करण्ट फेवरेट यूटूबर है वो इंडिया से नहीं है वो पाकिस्तान से और यार एक तरह से मैं कहूं तो प्रैंक्स्टर है वो और बहुत ही चिचोरा है और इतने वह जगह-जगह पाकिस्तान में आप मासेश को जाके कभी पानवाला बन जाता है कभी यह नए बन जाता है कभी धर जो बीघंड पबलिक आती है उन पर प्रांक्स करता है उनकोत ऐसे तो बहुत ही मुझे अंट्रिटेशन लगता है इसको उसके वीडियो वी आप देखना I hope you like it because वो जो रियूमर है वो शाय सबको पसंदना है क्योंकि वो उस टाइप का हुमर है जो 90's में पाकिसानी प्लेज में हो था उमर शरीफ टाइप तो जिन लोगों को पसंद आते थे डेफिनिटली उसको इसका चैनल भी पसंद आएगा और जो प्रैंक से करता है तो काफी पॉपुलर भी हो गया है और सब्स्ट्वाइबर भी बढ़ गया है इंडिया में भी काफी लोग फॉलो करते है और मुझे तो बहुत आटीडेन करता है बंदा तो मैं तो कोई भी इंका वीडियो आता है अगर मुझे पसंद आगया तो मैं तो कई बार रिपीट में देखता भी हूँ और बदब किर्यासिटी होती है नेक्स्ट वीडियो का बैगा आप तो वैसे काफी फ्रीकुइंट भी हो गए वो अपने वीडियो में अफ्ते में काफी वीडियो आ जाते हैं मुझे लगा तो अब क्योंकि प्रैंक नहीं कर पाएगा तो वीडियो कम आएंगे लेकिन वीडियो काफी आए उनके लागडाउन में भी पाकिसान मैं डून नो क्या सिचेविशन है करोना की बटन की वीडियो है और मैं रेगुलरली बड़ी ही किरियासिटी से उसके नमबर डू तो अब नमबर वान पर जो मेरा यूटूबर है वह बड़ा यूटूबर तो है डेफिनेटली है लेकिन मुंबई का निखेल या अभी फिलाल फ्लाइंग बीस्त यतना बड़ा नहीं है यह पर आई डोंग क्यों नहीं है क्योंकि वह हर चीज उनकी वीडियो में मुझे दिखती है जो उन दोनों के वीडियो में दिखती है और वो भी आप अल्मोस्ट डेली व्लॉक्स करने लग गया है और जो कॉलिटी वीडियो वो डालता है जिस तरह से वो क्याप्चर करता है चीजों को मुझे यूटूबिंग को अलग ही लेवल और एक अलग पेंचमार्क सेट करने वाला बंदा लगता मुझे तो उसका नाम है ट्राइवलिंग देशी ट्राइवलिंग देशी भी हमारे डेली अंजियार का ही एक बंदा है और जो शायद फरीदाबाद में यह गाजियाबाद म सब्सक्राइवलिंग मेरे को मेरी सारी बेस्ट इनके साथ है और चैनल ग्रों भी कर रहा है अब तो उनके जो बड़े ब्रेदर हैं वह नहीं पर चैनल खोल लिया तो उनके ब्रदर का चैनल फिर उनका बहां जाए उनका भी चैनल है तो देफिनिटली ऑफकोस इनोंने प्रपोट किया है तो काफी सब्स्राइवर्स उनके भी हो गए तो इन टोटल तीन चैनल यह आप देखो तो ट्राइवलिंग देशी को I think he deserves more because and he will definitely mark my words he will definitely be one of the top YouTubers in next 2-3 years क्योंकि जिस तरह के वीडियो बना रहा है अगर आप एक वीडियो देख लो तो you will see the difference जो क्वालिटी है उनकी वीडियो में और जो उनने स्टैंडर्ड शेट किया हुए यह पांच जो मेरे करन्ट फेवरेट यूटुबर्स थे मैं बताना चाहता था आप लोगों को इन लोगोंने बहुत इंस्पार किया है और मुझी कहवा लगता है यार मेरा भी ऐसा होना चाहिए चैनल इनकी जैसा इनकी जैसा तो खैब बहुत दूर है भी प्रॉण। प्रॉण। यंड जैसा अपनी तरह नाग कर दो दूर मेरे काफी संवेच का था लगता है। मैं बत्शशा तौ तू आप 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 बाव आप दो आप इसाफ आप चैवार हूर मार नवार नवार तौ दो एप ता नवहे हैं एफ तू रख एफ एफ इल्ड लग्ड़ एफ एफ लिडा टार से एप लिए लगाइचव से लगे। झाल झाल